Hello students, welcome to my channel. आज हम पढ़ने जा रहे हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जो JEE और NEET के बच्चों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। काफ़ी प्रॉब्लम्स इसके ऊपर आ जाती हैं। ये application of vectors in kinematics के अंदर है टॉपिक Crossing The River. तो जब ऐसी बहुत सी प्रॉब्लम आती है, रिवर बोट प्रॉब्लम्स इन्हें बोलते हैं, कि कोई व्यक्ति जो है एक नदी को पार करना चाह रहा है, तो दो तरीके से वो पार कर सकता है। Crossing The River के दो तरीके होते हैं, दोनों के बारे में वन बाय वन अपन बताएँगे। एक होता है इन शॉर्टेस्ट पाथ, एक होता है इन शॉर्टेस्ट टाइम, ठीक है ना। तो क्या आपकी प्रायोरिटी है, आप शॉर्टेस्ट पाथ में यानी कम मेहनत करके ट्रैवल करना चाहते हैं, फालतू मेहनत नहीं करना चाहते, या फिर आपकी जिद है कि हमें सबसे पहले आना है रेस में और कम से कम टाइम में हमें पहुँचना है। तो दोनों तरीके के बारे में एक एक करके आपको बताते हैं, इनके ऊपर काफी न्यूमेरिकल्स आते हैं। पहले जो थ्योरी बता रहे हैं वो बहुत अच्छे से समझ लेना, वेक्टर्स की नॉलेज के लिए थोड़ी सी चाहिए होती है, तो वेक्टर बेस्ड हैं ये, समझना बात को ध्यान से। तो पहला जो अपन पढ़ रहे हैं Crossing The River का टॉपिक है Crossing The River. इसमें पहला पार्ट जो अपन पढ़ रहे हैं in shortest path, in shortest path, clear है कि नहीं? तो क्वेश्चन में आपको समझना होगा कि कौन सी कंडीशन आपसे पूछी जा रही है। तो डायरेक्ट कह देते हैं शॉर्टेस्ट पाथ, शॉर्टेस्ट टाइम, या फिर कुछ डायरेक्ट ये ना कह के बता देते हैं कुछ ऐसा हिंट जिससे आपको समझ में आ जाए कि कौन से वाले केस है ये। क्लियर है कि नहीं? तो आप देखिए, पहले अगर थ्योरी आपने ढंग से समझ ली जो मैं बता रहा हूं अभी, तो आपको बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं आएगी। ऐसे क्वेश्चंस में देख के समझ जाएँगे कौन सा केस है, कौन से फॉर्मूलेज यूज होंगे। आप कुछ कोचिंग्स में डायरेक्ट फॉर्मूले लिखा दिए जाते हैं, वहां कंफ्यूजन हो जाता है, या हम बाकायदा उनको कैसे निकले वो फॉर्मूले बता देंगे ताकि दिमाग में तस्वीर छप जाएगी आपकी। यानी जैसे ही क्वेश्चन आएगा और आपका दिमाग में तस्वीर अपने आप छप जाएगी और आप देख के समझ जाएँगे कि कौन सा फॉर्मूला लगेगा यहाँ। तो देखिए, ये आपकी रिवर है सपोज, और यहां पर इस रिवर की विड्थ जो है वो डब्ल्यू है। तो कौन सी चीज यहां पर क्या है वो भी बताता जा रहा हूं। डब्ल्यू यहां पर क्या है, विड्थ ऑफ रिवर, ठीक है। यहां पर एक बंदा खड़ा हुआ है रिवर के एक किनारे पे, सपोज एट पॉइंट ओ, और इससे इसको जाना है रिवर के दूसरे किनारे पे। रिवर के दूसरे किनारे पे जाने के लिए वो ऑप्शन चुनता है कि शॉर्टेस्ट पाथ, यानी उसको शॉर्टेस्ट पाथ ट्रेवल करना है, फालतू मेहनत नहीं करनी है। तो वो क्या चाहेगा, ठीक इसकी सीध में जो पॉइंट हो वहां पहुँच जाए।
शॉर्टेस्ट पाथ के लिए कैसे जाना, कहां जाना चाहेगा वो? बिल्कुल उसके ठीक सामने वाले पॉइंट ए पर अगर पहुंच गया तो ये पाथ शॉर्टेस्ट होगा, कोई भी एक्स्ट्रा डिस्टेंस ट्रेवल नहीं करेगा, सीधे सीधे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या होगा, इस किनारे दूसरे किनारे का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस सीधे परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो ये वो डायरेक्शन है जिसमें वो जाना चाहता है, पहुंचना चाहता है ए पे, ठीक है ना। बट रिवर फ्लो हो रही है एंड रिवर फ्लो की डायरेक्शन सपोज ये है V R. So V R is velocity of river, velocity of river flow. तो रिवर फ्लो की डायरेक्शन ये है, अगर वो जाना चाह रहा है ए पे और सीधे ऐसे perpendicular to direction of river current सीधे जाए, तो याद रखना जाना चाहेगा ऐसे, चलेगा ऐसे, लेकिन रिवर फ्लो की डायरेक्शन इस साइड है तो यहां ना पहुंच के कहीं यहां पहुंच जाएगा, जाना था जापान पहुंच जाएगा चीन, क्लियर है कि नहीं? क्योंकि रिवर फ्लो की डायरेक्शन इस साइड रिजल्टेंट डायरेक्शन में जाएगा। लेकिन आप चाहते हैं शॉर्टेस्ट पाथ ट्रेवल करे, मतलब ठीक ए पे ही पहुंचे, और पहुंचना ए पे है तो फिर एम वो अपना चेंज करेगा, मतलब एक ही जगह कहीं पे निगाहें कहीं पे निशाना, पहुंचना ए पे है तो वो अपना टारगेट करेगा कहां, इस साइड पे, यानी कि जो perpendicular to the river flow है उस डायरेक्शन के साथ कुछ एंगल थीटा बनाते हुए वो अपस्ट्रीम चलेगा। देखिए ठीक है कि नहीं, रिवर फ्लो की डायरेक्शन में जाएगा तो डाउनस्ट्रीम और उसकी अपोजिट डायरेक्शन में जाएगा तो अपस्ट्रीम। तो अपस्ट्रीम कुछ एंगल बनाएगा, ये अपस्ट्रीम हो जाएगा इधर, रिवर फ्लो की डायरेक्शन इधर तो ये अपस्ट्रीम, इधर होगा तो डाउनस्ट्रीम। तो कैसे जाएगा, थीटा एंगल बनाते हुए, सीधे नहीं जाएगा, नहीं तो रिवर फ्लो की डायरेक्शन इधर कहीं ले जाएगी। तो उसको अपस्ट्रीम कुछ एंगल बनाते हुए डायरेक्शन ऑफ रिवर फ्लो की परपेंडिकुलर डायरेक्शन के साथ ये थीटा एंगल बनाएगा। ये थीटा एंगल किसके साथ है, डायरेक्शन ऑफ रिवर फ्लो के साथ नहीं, perpendicular to direction of river flow के साथ थीटा एंगल बना रहा है। और इस डायरेक्शन में चलेगा मैन, तो वो मैन की जो वेलोसिटी है, सपोज मैन की वेलोसिटी जो आपको दी जाएगी क्वेश्चन में स्टिल वाटर में दी जाएगी, velocity of man in still water, उसको डिनोट करेंगे एम वी एम से। तो वी एम यहां पर क्या है, velocity of man in still water, velocity of man in still water, इसको डिनोट किया यहां वी एम से। देखिए फिगर को ध्यान से देख लीजिए, तस्वीरें छप जाए दिमाग में, ऐसे देख लेना, ठीक है ना। तो एग्जाम में हमको कुछ नहीं करना, तस्वीर बस दिमाग में ही बन जाए, कॉपी पेन की भी ज्यादा जरूरत नहीं पड़ती। क्लियर है कि नहीं? तो यहां पे आप देख लीजिए VM velocity of man in still water, VR velocity of river flow, अब वेलोसिटी की रिवर फ्लो की डायरेक्शन इस साइड है, पहुँचना वो यहाँ चाह रहा है सीधे सामने वाले पॉइंट पे, शॉर्टेस्ट पाथ वही होगा। लेकिन अगर उसको लेके चलेगा, उसी डायरेक्शन में चलेगा, तो रिवर फ्लो की डायरेक्शन उसको कहीं इधर ले जाएगी, डाउन स्ट्रीम पहुँच जाएगा, कुछ एक्स्ट्रा डिस्टेंस ट्रेवल कर जाएगा। वो हम चाहते नहीं है, हम चाहते हैं शॉर्टेस्ट पाथ यानी मेहनत कम से कम। तो उसके लिए चलना क्या पड़ेगा, चलना पड़ेगा उसको अपस्ट्रीम, ठीक है ना, थोड़ा एंगल बनाते हुए थीटा एंगल। अक्सर न्यूमेरिकल्स में थीटा एंगल कितना होगा इसी के बारे में पूछ लेते हैं। ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है, कितना एंगल बनाते हुए चलना पड़ेगा उसको। पहले तो आप ये एक पैरेललोग्राम कंप्लीट कर लीजिए, है ना, इन पॉइंट्स को भी कुछ भले से नाम दे दीजिए। सपोज इसको नाम दे दिया बी और इसको नाम दे दिया C. Since opposite sides of parallelogram are equal and parallel, so they will represent equal vectors. So if OB is VR, obviously इसका जो अपोजिट साइड है ये भी रिप्रेजेंट करेगी किसको, VR को। This is also VR. Magnitude में सेम होगा। अब अगर हम एंगल की बात करें, सबसे पहले तो एंगल पूछते हैं, एंगल थीटा, ये एंगल किसके साथ है, normal to the river current के साथ, ठीक है ना। व्हाट इज थीटा, थीटा के बारे में क्लियर कर देते हैं, angle with normal to the river current, with normal to the river current, river current या रिवर फ्लो, क्लियर है। तो अगर हमें थीटा निकालना है तो आप इस राइट एंगल ट्रायंगल में आ जाइए, इन ट्रायंगल OAC, ध्यान से देखना, ट्रायंगल OAC एक राइट एंगल ट्रायंगल है जिसकी हाइपोटेन्यूज अलग ही दिख रही है आपको, OC, OC इक्वल्स टू क्या है, VM, ये हाइपोटेन्यूज है आपका, और AC या CA कह लो, ये आपका VR है मैग्नीट्यूड में, मैग्नीट्यूड में तो AC कह लो या CA कह लो, ये VR है। तो आपको VM और VR मालूम है। VM तो साफ दिख ही रहा है, हाइपोटेन्यूज है, परपेंडिकुलर और बेस आपको और देखना है। तो आपने यहाँ देखा थीटा के सामने वाली साइड क्या होती है, परपेंडिकुलर। देखिए एक गलत कंसेप्ट भी कई लोग के दिमाग में बैठा रहता है कि जो खड़ा है वो परपेंडिकुलर, जो लेटा है वो बेस, ऐसा भी नहीं है। आपको थीटा देखना है, थीटा के सामने वाली साइड जो है वो क्या होती है, परपेंडिकुलर। तो यहाँ थीटा के सामने वाली साइड कौन है, एसी, वो परपेंडिकुलर हो जाएगी, यानी परपेंडिकुलर गिवन है और हाइपोटेन्यूज गिवन है, थीटा निकालना है। तो फिर परपेंडिकुलर हाइपोटेन्यूज के टर्म में थीटा निकालना है तो फॉर्मूला अपन साइन थीटा का लगाएँगे, समझे कि नहीं। तो sine theta, sine theta equals to होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। यहाँ परपेंडिकुलर क्या है आपका, वीएम, और सॉरी वीआर, हाइपोटेन्यूज क्या है वीएम, परपेंडिकुलर क्या है वीआर, तो वीआर बाय वीएम, यहाँ वी आर से मतलब है velocity of river flow, V M से मतलब है velocity of man in still water. यहां से आपका साइन थीटा आ जाएगा। अब साइन थीटा की कोई अच्छी खासी वैल्यू आपको ऐसी मिल जाए जो नोन वैल्यू है, सपोज वन बाय टू मिल गई, वन मिल गई, ठीक है ना, वन बाय रूट टू मिल गई, रूट थ्री बाय टू मिल गई, तो, तो साइन की डायरेक्ट, अ, उसकी वैल्यू से थीटा निकल जाएगा सीधे सीधे। Otherwise theta equals to sine, उधर जाके साइन इनवर्स हो जाएगा और your formula will be sine inverse V R upon V M. But remember this is what? This is angle with normal to the river current. बैठा दिमाग में formula sine theta equal to V R upon V M. Sine theta ही क्यों लगाया? मान लो बेस और हाइपोटेन्यूज गिवन होते तो base upon hypotenuse cos theta लगाए थे अपन, परपेंडिकुलर बेस दिए होते तो टेन थीटा वाला लगाते फार्मूला अपन। यहाँ क्या क्या है? परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज, वी आर और वी एम, ये रिजल्ट आ गया आपका। ये फार्मूला डायरेक्ट दिया होता है बुक्स में, डायरेक्ट भी याद कर सकते हैं, लेकिन कई बार कंडीशन समझने के लिए अगर आपने ड्राइव किया, कंफ्यूजन जरा सा भी है तो ये पिक्चर दिमाग में आ जाएगी, अपने आप समझ जाएगा परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज है तो साइन थीटा लगेगा। और ये एंगल किसके साथ है? Normal to the river current के साथ। मान लिया आपसे एंगल पूछ लिया जाए with the direction of river flow, angle with the direction of river flow, ये भी पूछ लेते हैं कई बार, तो एंगल पूछ लेते हैं नॉर्मल टू रिवर करंट के साथ और कई बार डायरेक्शन ऑफ रिवर फ्लो के साथ पूछ लेते हैं। ये डायरेक्शन ऑफ रिवर फ्लो, इसके साथ ये नॉर्मल का एंगल तो कितना होगा 90 डिग्री और प्लस ये थीटा, तो एंगल होगा 90 डिग्री प्लस थीटा। क्या होगा एंगल? अगर रिवर फ्लो के डायरेक्शन के साथ पूछे तो angle will be 90 degree plus theta. Theta यानी ये है, यानी वे कह सकते हैं 90 डिग्री प्लस, इसको सॉल्व करके जो भी आ जाएगा sine inverse V R by V M. तो आप तो 90 डिग्री प्लस थीटा याद करो और थीटा निकालने के लिए फार्मूला ये sine theta equal to V R upon V M, where V R, V R represents velocity of river flow and V M represents velocity of man in still water. तो सबसे ज्यादा जो महत्वपूर्ण चीज है वो यही है, एंगल पूछा जाता है एक तो कि किस डायरेक्शन से जाना चाहिए उसको, ठीक है ना। तो अगर उसको पहुंचना सामने है तो सीधे सामने की ओर नहीं चलेगा, normal to the river current direction नहीं चलेगा, बल्कि उसके साथ कुछ एंगल थीटा बनाते हुए चलेगा अपस्ट्रीम। यहाँ ऑप्शन में ये भी दे सकते हैं कि एंगल तो आपको करेक्ट दे दिया और उसकी दो वैल्यूज हैं, तो यानी दो में से कोई एक से आंसर होगा, एक में लिख दिया अपस्ट्रीम, एक में लिख दिया डाउनस्ट्रीम। याद रखना इतना एंगल कैसे बनाएगा, अपस्ट्रीम, कहीं डाउनस्ट्रीम बना दिया इतना ही एंगल, ठीक है ना, तो पता चला अभी यहीं पहुंच रहा था और यहां पहुंच जाएगा, ठीक है ना। तो बात समझ में आएगी नहीं? अपस्ट्रीम बनाएगा इतना angle, normal to the river current के साथ थीटा और डायरेक्शन ऑफ रिवर फ्लो के साथ 90 डिग्री प्लस थीटा। क्वेश्चंस मिलेंगे इसके ऊपर, तो वी आर और वी एम क्या है समझ में आया, डायरेक्ट फॉर्मूले में रखा आंसर आ जाएगा, ठीक है। एक चीज और पूछ सकते हैं यहां पर, time taken to cross the river.
या फिर जो रिजल्टेंट वेलोसिटी है वो क्या होगी। तो इन दोनों का जो रिजल्टेंट है, अगर आप देखें वीएम और वीआर का, मैन तो चल रहा है इस डायरेक्शन वीएम और वेलोसिटी ऑफ रिवर फ्लो ये है, तो दोनों का जो रिजल्टेंट वेलोसिटी होगी वो देखिए ये पैरेललोग्राम है, पैरेललोग्राम लॉ के अनुसार अपन जानते हैं वीएम और वीआर का रिजल्टेंट निकालना है तो कहां से रिप्रेजेंट होगा, diagonal passing to the intersection. ये रिप्रेजेंट करेगा किसको, रिजल्टेंट वेलोसिटी सपोज वी को। तो वी अगर रिजल्टेंट वेलोसिटी है, रिजल्टेंट वेलोसिटी ऑफ मैन, क्योंकि ये भी वेलोसिटी ऑफ मैन है, लेकिन ये वेलोसिटी ऑफ मैन कैसी है, स्टिल वाटर में है, लेकिन जब पानी फ्लो हो रहा है, रिवर फ्लो हो रही है, तो वहां पर उसकी जो रिजल्टेंट वेलोसिटी होगी वो इससे निकालेंगे। तो resultant, resultant velocity of man उसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं वी से, और इस फिगर में देखें तो वी क्या है एक्चुअली, बेस है। इस राइट एंगल ट्रायंगल का वी क्या है, बेस है। क्लियर है कि नहीं? आपको हाइपोटेन्यूज मालूम है, परपेंडिकुलर मालूम है और बेस भी निकालना है। तो अपन जानते हैं फ्रॉम क्लास 10th कि बेस इक्वल्स टू क्या होगा, अंडर रूट हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर माइनस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, यानी कि यहां पे v इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, अंडर रूट हाइपोटेन्यूज में है vm and under root vm square और माइनस परपेंडिकुलर में है vr। यहाँ रिजल्टेंट वेलोसिटी ऑफ मैन जो आएगी v इक्वल्स टू क्या आएगी, under root vm square minus vr square. Any doubt? ये रिजल्टेंट वेलोसिटी ऑफ मैन आ जाएगी। और ये वो डायरेक्शन है जिस डायरेक्शन में विड्थ ऑफ रिवर के अलोंग अगर जाएगा, टाइम निकालने के लिए जो वेलोसिटी होनी चाहिए वो ये वाली होनी चाहिए। जब भी time taken to cross the river लेंगे तो वो हम कौन सी वेलोसिटी लेंगे, है तो तीन तीन वेलोसिटी, लेकिन लेंगे हमेशा कौन सी, ये वाली सीधी नॉर्मल टू रिवर करंट वाली जो वेलोसिटी होगी। तो अगर यहां पे हम निकालेंगे time taken to cross the river, time taken to cross the river, तो टाइम टेकन को टी से डिनोट करेंगे। टाइम होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड, तो डिस्टेंस तो पूरी विड्थ को क्रॉस करना है उसे, तो विड्थ डब्ल्यू, और स्पीड कौन सी, तो तीन तीन स्पीड दे रखी है, ये तो नहीं है रिवर, अ, इस डायरेक्शन में वीएम, वीआर भी नहीं है इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में जो विड्थ के अलोंग है वो कौन सी है, वी, और वी की वैल्यू क्या है, under root V M square minus V R square. तो यही तीन चीजें जो है पूछी जाती हैं। ये फॉर्मूले भी आपको बता दिए, कैसे आए भी आपको समझा दिया, और क्या आए ये डायरेक्ट याद रखना। तो ये हमारा पहला पार्ट हो गया कि अगर कोई आदमी क्रॉस करना चाह रहा है रिवर को शॉर्टेस्ट पाथ से, तो ये तरीका हो गया। समझ में आगे नहीं आया? तो देखिए स्टूडेंट्स, अब हम क्वेश्चंस करने जा रहे हैं। जो थ्योरेटिकल कंसेप्ट हमने क्लियर किया अभी, उसके ऊपर अब क्वेश्चंस। तो कोई कंसेप्ट को पहले आप ढंग से पढ़ लें, समझ लें, तो फिर उसके ऊपर बेस्ड जब क्वेश्चंस करते हैं तो वो कंसेप्ट और क्लियर हो जाता है। तो ध्यान से देखिए, ये क्वेश्चन ये एनसीईआरटी की टेक्स्ट बुक प्रॉब्लम है।
एनसीईआरटी तो बेस है हर कंपटीशन का, चाहे आप NEET दे रहे हैं या JEE दे रहे हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन को अपन ने पढ़ा, और इससे पहले हो सकता है ये क्वेश्चन आपको समझ में तो नहीं आया, रट मारा हो, पर अभी आप देखें क्वेश्चन को बाकायदा आप कंसेप्ट क्लियर हो गए तो कैसे समझना है क्वेश्चन को। A man can swim with a speed of 4 kilometre per hour in still water. ये क्या गिवन है आपको? ये मैन की स्पीड दे रखी है, velocity of man in still water यानी वीएम। वीएम कितना गिवन है आपको? 4 किलोमीटर पर आवर। आपसे पूछ रहे हैं how long does it take to cross a river 1 kilometre wide, कितना टाइम लगेगा टी पूछ रहे हैं आपसे। रिवर की विड्थ दे रखी है डब्ल्यू इक्वल्स टू कितना? 1 किलोमीटर, समझे कि नहीं? How long does it take to cross a river मतलब कितना टाइम लगेगा रिवर को क्रॉस करने में, रिवर की विड्थ कितनी दे रखी है 1 किलोमीटर वाइड। और if the river flows steadily at 3 kilometre per hour, तो रिवर की स्पीड भी दे रखी है, रिवर फ्लो की स्पीड we are, we are दे रखी है 3 kilometre per hour. And he makes his strokes normal to the river current. बस ये बात आपको ध्यान है कि दो केस होते हैं, कौन सा है उसके लिए कोई ना कोई क्लू मिलेगा। तो यहाँ जो क्लू आपको दे दिया वो क्या दे दिया कि makes his strokes normal to the river current, मतलब कैसे जा रहा है, normal to the river current जा रहा है, समझे कि नहीं? कहानी आपके समझ में आ गई। नॉर्मल टू रिवर करंट कब जाता है? शॉर्टेस्ट टाइम में जाना हो, यानी ये वेलोसिटी ऑफ मैन हो गया, he makes his strokes normal to the river current, ये रिवर करंट की डायरेक्शन हो गई वी आर, समझे कि नहीं? तो time taken to cross the river निकालना है, तो टाइम का फॉर्मूला आपको बताया था डब्ल्यू अपॉन वी एम, लगा दिया फॉर्मूला। डब्ल्यू कितना है 1 अपॉन वी एम कितना है 4, और डब्ल्यू किलोमीटर में वी एम किलोमीटर पर आवर में, तो ये आंसर टाइम है काय में आएगा आवर्स में, और उसको अपन अपन चेंज कर सकते हैं मिनट्स, तो 1 अपॉन 4 तो आवर्स है, मिनट्स में कितना होगा तो 60 का मल्टीप्लाई करते हैं 60 बाय 4 ये मिनट्स में आ जाएगा, दैट मीन्स 15 मिनट्स। क्लियर है कि नहीं? आवर्स में दे रखा हो तो 1 बाय 4 आवर्स भी आंसर हो सकता है, और एनसीईआरटी में आंसर मिनट्स में दिया है तो तुरंत आवर्स को मिनट्स में चेंज कर लिया तो 15 मिनट्स ये आंसर आ गया आपका, टाइम निकल गया। और क्या पूछा है आपसे, आगे क्वेश्चन में पूछ रहे हैं how far down the river does he go when he reaches the other bank. तो यानी कि ये जो है ओ से चला, ए की ओर चला, लेकिन पहुँच कहाँ जाएगा, बी पे पहुँच जाएगा, तो ये कुछ डिस्टेंस ट्रेवल करेगा। How far down the river does he reaches, ठीक है ना, ये ने कहा है how far down the river, तो ये डाउन द रिवर चल रहा है, कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है वो पूछ रहे हैं to the on the other bank. तो ये डिस्टेंस एक्स पूछ रहे हैं, ये स्पीड, ये वी आर, तो ये भी क्या होगी वी आर, और ये आपको बताया था फॉर्मूला डिस्टेंस एक्स का क्या बताया था वी आर इंटू टी, तो वी आर आपको दे रखा है कितना 3 किलोमीटर पर आवर, और इंटू टी आपको लिया कितना, आप अगर आवर्स के हिसाब से देखें तो 1 बाय 4, क्योंकि वी आर का है किलोमीटर पर आवर, तो टाइम कौन सा रखेंगे आर वाला है 3 बाय 4, और ये काय में आएगा किलोमीटर्स में, इसको आप मीटर्स में चेंज कर सकते हैं, तो मीटर में चेंज करने के लिए क्या करेंगे 1000 का मल्टीप्लाई कर देंगे अपॉन 4, 4 से हंड्रेड जाता है ट्वेंटी फाइव टाइम्स, ये थाउजेंड टू फिफ्टी टाइम्स आ जाएगा, टू फिफ्टी इंटू थ्री यानी कि सेवन फिफ्टी मीटर्स, ये आंसर आ जाएगा। तो बोले कोई दिक्कत? अगर आपने थ्योरी ढंग से समझ ली तो न्यूमेरिकल करने में कहीं कोई दिक्कत नहीं है। इवन मैंने यहाँ ये फिगर बनाया, एकेडमिक्स में आपको बनाने की जरूरत भी है, कंपटीशन तो ये फिगर दिमाग में छप जाएगा, निगाह में छप जाएगा। क्लियर है कि नहीं? तो फॉर्मूला ये लगा, कौन सा केस था ये? शॉर्टेस्ट पाथ का। कैसे समझ में आएगी शॉर्टेस्ट पाथ में ही है, shortest time, sorry shortest time में है। ये कैसे पता चला शॉर्टेस्ट टाइम का है? कि उन्होंने कहा he makes his strokes normal to the river current. जब स्ट्रोक्स ही normal to the river current कर रहा है तो जाएगा कहीं इधर, ठीक है ना। ये कौन सा केस होता है? शॉर्टेस्ट टाइम वाला। देखिए स्टूडेंट्स, अब एक क्वेश्चन और आपके सामने करने जा रहे हैं, ध्यान से इस क्वेश्चन को आप देखना। पहले क्वेश्चन में अपन ने काफी कुछ आइडिया ले लिया, समझ में आ गया थ्योरेटिकल कंसेप्ट का कैसे यूज करना है। इस क्वेश्चन में भी आपको ध्यान से पहले क्वेश्चन को पढ़ना है और समझना है कि कौन सा केस है। Crossing The River में भी दो केस होते हैं, ठीक है ना। एक होता है क्या इन शॉर्टेस्ट टाइम, एक होता है इन शॉर्टेस्ट पाथ। पिछले क्वेश्चन में शॉर्टेस्ट टाइम वाला था, ये भी शॉर्टेस्ट टाइम वाला हो सकता है या हो सकता है शॉर्टेस्ट पाथ का है, तो क्वेश्चन पढ़ के समझ में आएगा। क्या कहा है क्वेश्चन के अंदर? A man can swim at the rate of 5 kilometre per hour. A man can swim at the rate of 5 kilometre per hour in still water. Still water में मैन की स्पीड दे रखी है आपको, तो सबसे पहले तो जो डाटा मिल रहा है कलेक्ट करते जाओ, तो velocity of man in still water VM होता है, वो दे रखा है 5 किलोमीटर पर आवर। क्लियर है कि नहीं? आपसे कह रहे हैं रिवर 1 किलोमीटर वाइड, तो रिवर की विड्थ दे रखी है W इक्वल्स टू कितना दे रखा है 1 kilometre, flows at the rate of 3 kilometre per hour, तो ये रिवर फ्लो की स्पीड दे रखी है वी आर, वी आर दे रखा है 3 किलोमीटर पर आवर। ठीक है कि नहीं? ये तीन चीज तो आपको मिल गई। अब इस बात से समझ में आएगा कि कौन सा केस है। वो कह रहे हैं a swimmer wishes to cross the river straight, wishes to cross the river straight. ध्यान रखना, चाहता कैसे है? स्ट्रेट क्रॉस करना। यानी एक बार फिगर चाहो तो यहां बना सकते हैं अपन साइड में डब्ल्यू, ये विड्थ है इसकी, यहां खड़ा है आदमी और ओ, और क्रॉस स्ट्रेट करना चाहता है तो उसका मतलब वो पहुंचना चाहता है ठीक सामने वाले पॉइंट ए पर। बट आप जानते हैं कि रिवर फ्लो अपनी रिवर फ्लो की डायरेक्शन मान लो ये है, और वो अगर क्रॉस बिल्कुल स्ट्रेट करना चाहता है तो यानी ए पे पहुंचना चाहता है ठीक सामने वाले पॉइंट पे, स्ट्रेट, स्ट्रेट पॉइंट तो कौन सा है ए, तो वहां तक पहुंचना होगा तो उसको ऐसे नहीं चलना होगा बल्कि कुछ एंगल बनाते हुए अपस्ट्रीम चलना होगा लाइक दिस।
ठीक है ना, ये आपका वीएम, तो चलेगा वो कुछ ऐसे, इस पॉइंट को बी नाम दे दिया, तो कुछ एंगल बनाते हुए जाएगा, थीटा एंगल। तो आपसे पूछा है कि along what direction must he strike. First part में आपसे क्या पूछा है, along what direction must he strike, यानी थीटा पूछ लिया सीधे सीधे आपसे। तो यहाँ पर आप थीटा निकालने के लिए क्या करेंगे भाई, देखो ये वी आर तो ये भी क्या हो जाएगा वी आर, थीटा के सामने साथ परपेंडिकुलर, ये हाइपोटेन्यूज। अगर आपको याद हो तो हमने बताया था परपेंडिकुलर अपने साइन थीटा वाला फार्मूला लगता है, यहाँ पे साइन थीटा इक्वल टू क्या होगा यहाँ पर। अब थोड़ा सा अगर कंफ्यूजन है कि we are upon V M था या वी एम अपॉन वी आर, तो फिगर बना तो ये फायदा मिल जाएगा। परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज होता है, परपेंडिकुलर कौन सा है वी आर, हाइपोटेन्यूज कौन सा है वी एम, तो साइन थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा वी आर अपॉन वी एम। ये फॉर्मूला है कि थोड़ी थ्योरी भी आपको पढ़ी है तो अगर कंफ्यूजन हो रहा है we are upon V M था या वी एम अपॉन वी आर, ये फिगर से क्लियर हो गया भाई। परपेंडिकुलर कौन है वी आर, परपेंडिकुलर ऊपर आएगा, हाइपोटेन्यूज नीचे, वैल्यूज रख दो दोनों की, तो वी आर कितना है थ्री, वी एम कितना है फाइव, तो साइन थीटा हो गया three upon five, three upon five sine में कोई रिकॉग्नाइज वैल्यू है नहीं, तो देयरफॉर थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा sine inverse, sine inverse three by five, और ये डायरेक्शन है with normal to the river current, with normal to the river current. First part का आंसर हो गया किस डायरेक्शन में जाना पड़ेगा, तो ये, और यहाँ पे ये भी लिख देंगे कैसे, upstream, normal to the river current के साथ इतना एंगल किस डायरेक्शन बनाएँगे, अपस्ट्रीम। ये होता है रिवर फ्लो की अपोजिट डायरेक्शन, अपस्ट्रीम। ये पार्ट सॉल्व हो गया। Then we come to the B part. In part B आपसे पूछा what will be is resultant velocity. Resultant velocity ये होगी वी आपकी, आपको हाइपोटेन्यूज मालूम है, परपेंडिकुलर मालूम है, बेस निकालना है, रिजल्टेंट वेलोसिटी, तो फॉर्मूला आपको बताता है रिजल्टेंट वेलोसिटी यहाँ पर क्या होती है इस केस में, तो v इक्वल्स टू हो जाएगा under root of hypotenuse square minus perpendicular square, यानी vm square minus vr square, that is equal to what is vm? Vm is 5, 5 का square 25 minus what is vr? Vr is 3, 3 का square 9, 25 minus 9 is 16, root 16 मतलब 4, तो 4 किलोमीटर पर आवर ये हो गई आपकी resultant velocity. B part solve हो गया। Then we come to the part C, जिसमें आपसे पूछे how much time he would take to cross. Time, time taken to cross the river T, time होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड, डिस्टेंस तो विड्थ है, और विड्थ के अलोंग कौन सी डायरेक्ट स्पीड है, विड्थ के अलोंग स्पीड है v, this is resultant speed, ठीक है ना। रिजल्टेंट स्पीड कितनी आई हमारी 4।
तो W कितना है आपका 1 अपॉन ये कितना है fourth, one by four, time है तो क्या में आएगा आवर्स में, वन बाय फोर आवर मतलब मिनट में चेंज कर देंगे तो सिक्सटी बाय फोर ये मिनट में आ जाएगा, that means 15 minutes. Clear है कि नहीं? ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया आपका। तो मतलब समझ में आ रहा है कि नहीं? कुछ ना कुछ क्लू आपको दिया जाता है क्वेश्चन में। जैसे पिछले क्वेश्चन में आपसे क्या कहा था, he makes his strokes normal to the river current. तो normal to the river current, river current ये कि नॉर्मल ऐसे वो स्ट्रोक्स ले रहा है अपने, तो जब स्ट्रोक्स ऐसे ले रहा है तो पहुंचेगा कहीं इधर, यानी ये क्या हो गया शॉर्टेस्ट टाइम वाला। और इसमें आपको एक हिंट दे दी, a swimmer wishes to cross the river straight, यानी चाहता है स्ट्रेट क्रॉस करना, ठीक है पे पहुंचना चाहता है, और चाहता है ऐसा है तो करना क्या पड़ेगा, उसको कुछ एंगल बनाते हुए अपस्ट्रीम चलना पड़ेगा। क्लियर है कि नहीं? तो ये दो केस आपको दो क्वेश्चन में समझ में आए कि नहीं आए? दोनों केस का एक एक क्वेश्चन हो गया। तो देखिए बच्चों, अब ये एक क्वेश्चन और कर रहे हैं अपन, ध्यान से देखिए, ये क्वेश्चन NEET में आया हुआ क्वेश्चन है। A person aiming to reach exactly opposite point on the bank of a stream is swimming with a speed of 0.5 meter per second at an angle of 120 degree with the direction of flow of water. पूछ क्या रहे हैं, the speed of water in the stream is. तो स्ट्रीम या रिवर सॉल्यूशन के लिए थोड़ा सा फिगर अपने सामने बना लेते हैं। रिवर की जो विड्थ होती है डब्ल्यू होती है, यहाँ पे विड्थ कितनी दे रखी है आपको, दे रखी है क्या width? Stream of swimming speed with up, ठीक है ना, नहीं दी, डब्ल्यू तो नहीं दी विड्थ आपको इस क्वेश्चन के अंदर। इतना बता दिया है, a person aiming to reach exactly opposite point on the bank, यानी एक व्यक्ति है यहाँ खड़ा हुआ है और एम उसका क्या है, पहुंचना कहाँ है उसको, उसको यहाँ पहुंचना है। एमिंग का बता दिया, कुछ ना कुछ क्लू ऐसा दे देते हैं कि aiming to reach exactly opposite point on the bank, exactly opposite point पे पहुंचना मतलब शॉर्टेस्ट पाथ वो ट्रेवल करना चाहता है। इसके लिए रिवर फ्लो की डायरेक्शन कहाँ होगी, इस साइड होगी कहीं, ये डायरेक्शन रिवर फ्लो हो गई। आपको इतना दे रखा है कि swimming with speed of 0.5 metre per second, यानी पर्सन जो है उसकी स्पीड जो दे रखी है वीएम वो हो गई 0.5 metre per second at an angle of 120 degree with the direction of flow of water. तो डायरेक्शन ऑफ फ्लो ऑफ वाटर ये रही, तो इससे 120 डिग्री एंगल बनेगा, तो 90 तो यही हो गया, और 120 डिग्री एंगल दे दिया मतलब ये समझ लेना कि आपको ये एंगल जो है किसके साथ दिया है, 120 डिग्री किसके साथ है, with the direction of flow of water. गलती से इसे थीटा मत समझ लेना कि direction of flow of water के साथ जो एंगल होता है वो कितना होता है, 90 डिग्री प्लस थीटा, वो गिवन है 120 डिग्री, तो थीटा कितना होगा, 90 माइनस हो जाएंगे, 120 माइनस 90 मतलब 30 डिग्री, तो थीटा आपको मिल गया, कितना मिल गया, 30 degree. Any problem? Velocity of man, अपने को अपस्ट्रीम चलना पड़ेगा थोड़ा कुछ एंगल बनाते हुए, तो कितना एंगल बनेगा, वो एंगल 30 डिग्री दे रखा है। स्पीड ऑफ मैन वीएम है, वीआर आपको दे रखा है, दिया है क्या नहीं दिया? Speed of water in stream तो पूछा है, वी आर आपसे पूछा है, दिया क्या है? वीएम दिया है और थीटा मिल गया आपको। क्लियर है? ये हम जानते हैं, पहले हम चाहो तो कंप्लीट कर सकते हैं अपन। और ये वी आर तो ये भी क्या होगा? वी आर. और यहाँ पे आप देख सकते हैं फॉर्मूला जो लगता है sine theta equals to perpendicular upon hypotenuse, तो परपेंडिकुलर यहाँ वी आर है, हाइपोटेनियस यहाँ वीएम है, वैल्यू पुट करेंगे, साइन थीटा कितना है 30 degree equals to V R तो फाइंड करना है upon what is VM, VM is 0.5। This means V R equals to क्या होगा? तो 0.5 इधर जाएँगे, मल्टीप्लाई होगा साइन 30 से, साइन 30 होता है 1/2, तो 0.5 अपॉन 2 और 0.5 अपॉन 2 देखें तो क्या हो जाएगा 0.25 मीटर पर सेकेंड। 0.5 का हाफ क्या हो जाएगा 0.25 मीटर पर सेकेंड। Is that clear? यहाँ मेन बात थी कि एंगल जो दिया है किसके साथ दिया है, डायरेक्शन रिवर फ्लो के साथ। अब इसी को थीटा समझ गए तो गलती हो जाएगी। तो ये बात समझने वाली थी कि रिवर फ्लो के साथ अगर डायरेक्शन रिवर फ्लो के साथ एंगल है 120 तो वो एंगल क्या होता है 90 प्लस थीटा, तो थीटा क्या हो जाएगा 30 डिग्री। थीटा किसके साथ होता है, normal to the river current के साथ, ठीक है ना। देखिए बेटा अब एक क्वेश्चन अपन और कर रहे हैं, ये, ये भी NEET में आया हुआ क्वेश्चन है। The speed of boat is 5 kilometre per hour in still water, ये आपको दे रखा है speed of boat in five, uh, 5 kilometre, तो यहाँ मैन की जगह बोट है तो बोट की स्पीड को वीएम ही कह देंगे हम, वो दे रखी है स्टिल वाटर में कितनी 5 किलोमीटर पर आवर, ठीक है ना। मैन की जगह बोट दे दिया यहाँ पे, वीएम हो गया। It crosses the river of width 1 kilometre, river की विड्थ दे रखी है 1 kilometre. Along the shortest path, मैंने कहा था कोई ना कोई क्लू आपको दे दिया गया, साफ साफ खुल्लम खुल्ला ही कह दिया कि कैसे जाना चाहता है, शॉर्टेस्ट पाथ से जाना चाहता है। और इन 15 मिनट यानी टाइम दे दिया आपको, टाइम दे दिया 15 मिनट। अब स्पीड किलोमीटर पर आवर में तो आंसर भी किलोमीटर पर आवर दिया, टाइम भी आवर में चेंज कर लेंगे। 15 मिनट मतलब वन बाय फोर आवर, ठीक है, मिनट को आवर में चेंज कर लिया, 60 डिवाइड करेंगे, 15 बाय 60 यानी वन बाय फोर आवर। क्या पूछ रहे हैं, the velocity of river water is, river water की स्पीड मतलब वी आर आपसे पूछ रहे हैं। क्लियर है कि नहीं? शॉर्टेस्ट पाथ वाला केस है, यानी ये रिवर है, विड्थ है कितनी डब्ल्यू, यहाँ खड़ा है मैन, शॉर्टेस्ट पाथ में जाना चाहता नहीं, सीधे सामने पहुँचना चाहता है, पहुँचना सामने है तो चलेगा थोड़ी सामने, रिवर फ्लो की डायरेक्शन स्टार्ट होगी, this is direction of river flow, और जब उसको पहुँचना है शॉर्टेस्ट पाथ ट्रेवल करना, सीधे सामने पहुँचना है तो चलेगा कैसे, कुछ एंगल बनाते हुए लाइक दिस, ये वीएम हो गया आपका, ये फिगर बन गया आपका, ये भी क्या होता है वीआर, ये वीआर, ये वीएम। क्लियर है कि नहीं? अगर आपको याद हो तो यहाँ मैंने बताया था इस केस में जो हमारी रिजल्टेंट वेलोसिटी होती है वी, वो होती है under root of V M square minus V R square. तो वो पहले सॉल्व कर लीजिए, अंडर रूट ऑफ, अरे वी आर तो दिया ही नहीं है ना अपने को, ओके तो ये होगी, ठीक है ना, that is equal to under root of V M तो कितना है 5, तो 5 का स्क्वायर 25 माइनस वी आर दिया नहीं है तो वी आर स्क्वायर। और time taken to cross the river T equals to क्या होता है, विड्थ डब्ल्यू अपॉन उसकी अलोंग जो स्पीड हो, तो डब्ल्यू के अलोंग स्पीड कौन सी है, वी, तो ये वी आपका कितना है under root of 25 minus V R square. Any problem? तो देयरफॉर टाइम की जगह टाइम की वैल्यू पुट कर दो। What is time? Time is 1 by 4 equals to W की जगह डब्ल्यू की वैल्यू पुट कर दो, it is 1 upon under root 25 minus R square. Any problem? 1 upon 1 upon दोनों जगह हटा दो, you will get 4 equals to under root 25 minus r square. अब, uh, V R square, sorry, V R square है, आर नहीं, V R square. Clear है कि नहीं? Now squaring both side, square root हटाना है तो वी आर की वैल्यू निकालनी है, तो स्क्वायर किया दोनों साइड का, तो 4 का स्क्वायर क्या हो जाएगा 16, इधर रूट हट जाएगा, it will be 25 minus V R square. Value चाहिए किसकी, वी आर की, तो देयरफॉर वी आर स्क्वायर को उधर ले जाओ, ठीक है ना, माइनस के उधर आके प्लस के हो जाएँगे, और 16 हो जाएगा 25 माइनस 16 दैट विल बी 9, और V R square equal to 9, तो वी आर इक्वल टू क्या होगा, 9 का रूट ले लेंगे, दैट इज बी 3, और आंसर आएगा किलोमीटर पर आवर में, तो 3 kilometre per hour is option B, तो ये करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। इज दैट क्लियर? देख लीजिए अच्छी तरीके से। तो हमने दो तरह के केस पढ़े, या तो शॉर्टेस्ट पाथ का या शॉर्टेस्ट टाइम का, और दोनों केस में Crossing The River के आपको सारे फॉर्मूले, सारे कंसेप्ट बता दिए, न्यूमेरिकल्स भी आपको समझा दिए कुछ, तो इनसे जहाँ तक मेरा ख्याल है ये कंसेप्ट अच्छे से क्लियर हो गया होगा। स्टूडेंट्स, आप लोगों से निवेदन है, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ दिल से लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, और वेट कीजिए अगले वीडियोस का, कुछ कमेंट्स भी कीजिए अगर आपको कुछ और पर्टिकुलर टॉपिक्स पे इस तरह की वीडियोस चाहिए तो। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही।